देखिए, देश में जिस प्रकार से आए दिन Rail हादसे हो रहे हैं और जिस प्रकार से आम जनता की जान आ, Rail हादसे की वजह से जारी है, इस प्रकार की घटनाओं को देखते हुए न सिर्फ आम जनता बल्कि विपक्ष भी सरकार पर हमलावर है और सरकार से ये सवाल कर रही है कि आखिर रेलवे सुरक्षा में इतनी बड़ी चूक कैसे हो सकती है। आपको बता दें कि जब से ये खबर सामने आई है कि झारखंड के चक्रधरपुर में Rail हादसे की वजह से करीब 20 लोगों की जान चली गई है, तब से विपक्ष के साथ-साथ आम जनता भी सवाल करने में पीछे नहीं हट रही है। लोगों के मन में कहीं ना कहीं ये सवाल खड़े हो रहे हैं कि आखिर एक ही देश में इतनी बार Rail हादसे की खबर कैसे आ रही है, आखिर ये किसकी चूक है, किसकी लापरवाही है, रेलवे सुरक्षा में इतनी बड़ी चूक कैसे हो जा रही है कि यात्री जब ट्रेन में सफर कर रहे हैं तब उनके मन में कहीं ना कहीं ये डर रह रहा है कि कहीं ये मेरा सफर आखिरी सफर बनकर न रह जाए। और इस पूरे मामले पर झारखंड में जो Rail हादसा हुई है, इस पूरे प्रकरण पर पूर्व Rail मंत्री और आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने विपक्ष, विपक्ष के भूमिका में होते हुए सरकार से, एनडीए सरकार से सवाल किया है, उन पर निशाना साधते हुए पूछा है कि आखिर इसका जिम्मेदार कौन है। हम आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव ने अपने एक्स पर ट्वीट किया है और इस ट्वीट को हम आपको अपने स्क्रीन पर भी दिखा रहे हैं। आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से लालू प्रसाद यादव ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि तेरह दिनों में सात Rail दुर्घटनाएं, नियमित होती Rail दुर्घटनाएं बेहद चिंताजनक है। सरकार ट्रेनों में सुरक्षा व्यवस्था के मूलभूत कदम भी नहीं उठा रही है। आगे लालू प्रसाद यादव लिखते हैं कि भारतीय रेलवे इतनी असुरक्षित हो चुकी है कि ट्रेनों पर चढ़ने से पहले यात्री प्रार्थना करते हैं कि यह यात्रा उनकी अंतिम यात्रा न हो। Rail के डिब्बे आज चलते फिरते ताबूत बनकर रह गए हैं। हैशटैग ट्रेन एक्सीडेंट। इतना ही नहीं, Lalu yadav ही नहीं बल्कि उनकी बिटिया Rohini Acharya ने भी इस Rail हादसे पर ट्वीट किया है और विपक्ष से सवाल खड़ा कर दिया है। रोहिणी ने, Rohini Acharya ने एक्स पर ट्वीट करते हुए लिखा है कि ना तो पुल पुलिया, सड़कों के धंसने टूटने वो दरकने का सिलसिला थम रहा है और ना ही दुखद Rail दुर्घटनाओं का जान माल की क्षति निरंतर जारी है। पिछले दस सालों से देश की बागडोर जिन लोगों के हाथों में है उन लोगों को इन सब की तनिक भी परवाह नहीं है। कोरे बयानबाजी की आड़ में भ्रष्टाचार ही इनके शासन का सार है। आगे रोहिणी ने लिखा है कि रेलवे सुरक्षा के नाम पर बड़ी-बड़ी बातें तो खूब की सरकार में शामिल लोगों ने, मगर दुर्घटनाओं से सीख लेते हुए दुर्घटनाओं की रोकथाम के लिए कोई गंभीर और सार्थक प्रयास कभी नहीं किया।
हर एक दुर्घटना के पश्चात निचले एवं मध्य स्तर के कर्मचारियों व अधिकारियों पर जिम्मेदारी तय कर निलंबन की कार्रवाई, समीक्षा व जांच का कोरम पूरा दिया जाता है और तमाम लापरवाहियां, कोताहियां यथावत जारी रहती हैं। बयान वीरों की सरकार के लिए दुर्घटनाओं में जान गंवाने वाली आम जनता की जिंदगी की कोई कीमत नहीं है। हावड़ा मुंबई मेल दुर्घटना में जान गंवाने वालों को मेरी भावपूर्ण श्रद्धांजलि एवं पीड़ित परिजनों के प्रति हार्दिक संवेदना। आपको बता दें कि Rohini Acharya ने भी ट्वीट किया है और लालू प्रसाद यादव ने भी देश में लगातार हो रहे Rail हादसों के बाद विपक्ष अब सरकार पर हमलावर है। पूर्व Rail मंत्री और राजद सुप्रीमो Lalu yadav ने तेरह दिनों में सात Rail हादसों पर चिंता जताते हुए केंद्र सरकार पर हमला बोला है। आपको बता दें कि देश में लगातार हो रहे Rail हादसों ने विपक्ष को बैठे बिठाए बड़ा मुद्दा दे दिया है। लाख कोशिशों के बावजूद रेलवे हादसों को रोकने में विफल साबित हो रही है। लगातार हो रहे Rail हादसों में लोगों की असमय ही जान चली जा रही है। लालू प्रसाद से पहले उनकी बेटी Rohini Acharya ने भी केंद्र सरकार पर हमला बोला और कहा कि न तो पुल पुलिया सड़कों के धंसने, टूटने व दरकने का सिलसिला थम रहा है और न ही दुखद Rail दुर्घटनाओं का जान माल की क्षति निरंतर जारी है। इस प्रकार से पूरा विपक्ष एक बार फिर से एनडीए सरकार को घेर रहा है, लगातार हमलावर है और सवाल कर रहा है कि आखिर सरकार कहाँ सोई है, रेलवे सुरक्षा में इतनी बड़ी चूक कैसे हो रही है, यात्रियों की असमय यानी समय से पहले ही मौत कैसी हो जा रही है, इसका जिम्मेदार आखिर कौन है। बाकी आप इस पर क्या कहेंगे, आपकी क्या राय है, अपनी राय बताइएगा। वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। आप देख रहे थे Sach Talks, मैं थी डॉली पांडे, धन्यवाद।